हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी लोग। आज की क्लास में जो हम लोग देखने वाले हैं सो that is gravitation में Multiple Choice Questions। अब आपको, अब आप सोचो थोड़ा, मैंने कब gravitation स्टार्ट करा, gravitation भी कंप्लीट कर दिया, उसके वेरी शॉर्ट भी हो गए, शॉर्ट भी हो गए, ncert भी हो गया, एग्जाम्पलर के भी mcq मैंने करवा दिए हैं, मे बी कुछ क्वेश्चंस एग्जाम्पलर के भी उठा के करवाऊंगा अभी, और साथ साथ अभी अपना क्या हो गया mcq। अब आप समझो ना, गति जो स्पीड है वो कितनी तेजी से आगे की ओर बढ़ रही है। So mark my word and remember बेटे, जो भी ये सोच रहा है कि अरे बहुत धीरे धीरे चल रहा है, बहुत धीरे धीरे चल रहा है, अरे इतना धीरे धीरे कैसे काम चलेगा, मेरा सिलेबस छूट जाएगा, मेरा ये छूट जाएगा, मेरा वो छूट जाएगा, आप सिर्फ एक चीज समझिए कि अगर आपके मन में भी ऐसे विचार आ रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ आपका मन आपको भ्रमित कर रहा है कि वो अलग अलग डायरेक्शन में ले जा रहा है। तो याद रखें, मन पे, मन के काबू में ना आए, मन को काबू करें और जिस स्पीड से चल रहा हूं उसी स्पीड से चले। मतलब क्या है, कहने का मतलब यह है कि यदि आपको इतना कंप्लीट करवा दिया गया और इतने से अगर क्वेश्चन पूछा जा रहा है तो बेटे चाहे धरती आसमान एक हो जाए, वो क्वेश्चन आपसे गलत ना हो, ठीक है। सो ऑन that note हम लोग आगे की ओर बढ़ेंगे। सबसे पहले उठाएंगे क्वेश्चन नंबर टना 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 वन। वन क्वेश्चन नंबर क्या कहता है आपको, two object of different masses falling freely near the surface of the moon would have same velocity at any instant, have different velo-, different acceleration, experience force of same magnitude, undergoes a change in the inertia. क्या होगा इसका आंसर, जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिखें, मैं दो सेकंड का टाइम दे रहा हूं। हो गया होगा मेरे अनुसार। आप याद रखें, अब कॉपी पेन की आवश्यकता नहीं है, फोन आपके हाथ में होना चाहिए, लीड आपके कान में होनी चाहिए और कमेंट बॉक्स में आंसर मतलब उंगलियां टाइप करनी चाहिए, ठीक है। चलिए आंसर देखते हैं क्या होगा इसका। Same velocity at any instant, already ये कॉन्सेप्ट पढ़ाया हुआ है। मैंने कहा कि दो ऑब्जेक्ट ऊपर से नीचे की ओर छोड़ रहा हूं, उनका मास अलग-अलग है, क्या वो दोनों ऑब्जेक्ट सेम वेलोसिटी पे गिरेंगे? हाँ। तब मैंने कहा था कि लेट सपोज कोई एक बच्चा है, वो कहता कि सर एक हाथ, एक हाथ में फेदर है और एक हाथ में एक आयरन की बॉल है, आयरन की बॉल नीचे आ रही है, फेदर तो ऐसे ऐसे करके आ रहा है, तो आप कैसे कह सकते हो कि दोनों की वेलोसिटी सेम है? मैंने कहा बेटे मीडियम को हटा दो, medium in the sense air को हटा दो, आप देखोगे कि दोनों के दोनों एक ही टाइम पे नीचे की ओर गिरेंगे। बात समझ में आ रहा है? ठीक है, इतनी बात क्लियर है, इतनी बात क्लियर हो तो आगे की ओर बढ़ो, ठीक है। चलिए अब हम लोग बात करते हैं the value of acceleration due to gravity is same on equator on pole. मैं हंस दिया, क्यों हंस दिया? क्योंकि इसकी लास्ट वाली क्लास में मैंने एक एग्जांपल लिया था जिसमें दो मित्र का एग्जांपल था, उसने खरीदा पोल पे, बेचने आ गया इक्वेटर पे। क्या उसका दोस्त लेगा? कभी नहीं लेगा, because पोल पे क्या होता है? हाई होता है, और इक्वेटर पे क्या होता है? लो होता है। क्यों होता है? क्योंकि इक्वेटर पे रेडियस क्या होती है? ज्यादा होती है। और मैंने आपको बताया था F, F मैं लिख दे रहा एफ, अरे हाँ मैं लिख दे रहा F is equals to capital G M one M two upon R square. मैंने बताया आर ज्यादा एफ कम, आर कम एफ ज्यादा, हाँ या ना? ऑप्शन देखते हैं, at is least on equator क्या होगा? The value of acceleration due to gravity सबसे कम कहां पे होगी? इक्वेटर पे होगी। इतनी बात समझ में आ रही है, हाँ या ना? इक्वेटर पे क्यों होगी? बिकॉज आप देखो ना, अगर मैं इसमें एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की बात करी जा रही है तो क्या small G capital G M upon R square, R जहां पे ज्यादा जी वहां पे कम, आर जहां पे कम जी वहां पे ज्यादा, तो पोल पे जी ज्यादा होगा और इक्वेटर पे जी कम होगा, बिकॉज इक्वेटर पे क्या ज्यादा है? आपका आर ज्यादा है। आशा कर रहा हूं आपको बात समझ में आ रही होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव ऑन करते हैं। द ग्रेविटेशनल फोर्स, अब आराम आराम से देखते हैं। The gravitational force between two object if F, क्या है कि ग्रेविटेशनल फोर्स किन्हीं दो ऑब्जेक्ट में, लेट सपोज ये एक मेरा ऑब्जेक्ट है ए और ये एक मेरा ऑब्जेक्ट है बी, हाँ, इज एफ, इन दोनों के बीच में जो लगने वाला ग्रेविटेशनल फोर्स है वो ग्रेविटेशनल फोर्स मैंने क्या सपोज करवाया, F. If the masses of both object are half, क्या है, लेट सपोज इसका मास है एम और इसका मास है एम, इसका मास है एम ए और इसका मास है एम बी, जो इसका ओरिजिनल मास है। लेकिन क्या कहा गया, अब इसके ओरिजिनल मास पे लगने वाला फोर्स कितना है, एफ। अब कहा गया कि भाई मेरे इसके ओरिजिनल मास को जस्ट हमने क्या कर दिया, आधा। क्या कर दिया, आधा। जब हमने ओरिजिनल मास को आधा कर दिया, अब पूछा जा रहा है जरा मेरे को एफ बता दो। मैं वही सेम चीज करूंगा, F is equals to M A M B upon R square, F is equals to capital G M one M two upon R square. अब मैंने कहा कि एम ए एम बी क्या है, जस्ट हाफ है, तो F is equals to capital G M A upon two multiply by M B upon two, two two जा फोर, या फिर आप इसको क्या कर लो, कॉमन ले लो। तो कॉमन ऐसे नहीं कि इन सब में से वन अपॉन टू कॉमन ले लिया, नहीं भाई, one upon two one upon two multiply के फॉर्म में, so it will be one upon four capital G M A M B upon R square. क्या ये वैल्यू हमारी एफ के बराबर नहीं है? तो आप लिखोगे जो न्यू एफ आएगा that is F dash is equals to one upon four F. Answer कितना होगा, ए वाला करेक्ट, हाँ या ना? अब आप लोग मेरे को कैसे बताओगे कि किन बच्चों का ए ऑप्शन करेक्ट है? तो इसके लिए एक तरीका, क्या तरीका है, आप जैसे ही मैं कहूं कि कौन सा आंसर करेक्ट है, आप लिखेंगे कि जैसे माई सेल्फ अर्जुन सक्सेना, मैं लिखूंगा Arjun Saxena A option correct, Arjun Saxena B option correct, Arjun Saxena C option correct.
मेरी टीम से मैं कहूँगा कि वो आपकी कमेंट्स को एनालाइज करें। एनालाइज करने के बाद जिन भी बच्चों का कमेंट ज्यादा आएगा, जैसे कि मान लो अर्जुन सक्सेना ने, मान लीजिए मे बी यहाँ पे मैं अभी टेन क्वेश्चन करवाऊं, उस टेन क्वेश्चन में से एट क्वेश्चन का आंसर करेक्ट दिया है और बहुत तेजी से दिया है, ठीक है। अगर वो कमेंट मेरे को देखने को मिलता है तो नेक्स्ट क्लास में उन बच्चों का मैं नाम जरूर बोलूँगा विद कमेंट्स के साथ कि आपने इन बच्चों का ये कमेंट्स देखने को मिला है। Is that clear? चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। अब मैं बात कर रहा हूं, a boy is whirling a stone tied to a string in a horizontal circular path. If the string break the stone, option देखते हैं, will continue to move in the circular path, will move along a straight line towards the center to the circular path, will move along a straight line tangential to the circular path, will move along a straight line perpendicular to the circular path away from the boys. ध्यान से देखिए, ध्यान से देखिए। जैसे कि अब मेरे पास भाई कोई स्ट्रिंग वगैरह तो है नहीं, तो मैंने कहा कि ये मेरी वाटर बॉटल है और इस वाटर बॉटल को मैं एक स्ट्रिंग के तौर पे ऐसे घुमा रहा हूं, ठीक है। अब आप समझिए कि ये वाटर बॉटल का इतना हिस्सा क्या है, स्ट्रिंग है, और यहाँ पे क्या है, स्टोन। तो मैं इसको ऐसे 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 घुमा रहा हूं। तो अब आप देखोगे कि जब भी ऐसे होगा तो ये जो थ्रेड है उस थ्रेड से जब मैं स्टोन को घुमाऊंगा तो स्टोन क्या होगा, एक सर्कुलर पाथ को फॉलो करेगा। कैसे पाथ को फॉलो करेगा, एक सर्कुलर पाथ को फॉलो करेगा, और वो स्टोन कनेक्ट किससे होगा, उस स्ट्रिंग से कनेक्ट होगा। तो मैं एक डायग्राम बनाता हूं, आप देखो, that is a string, that is a stone following a circular path. बात समझ में आ रही है? इतनी बात आपको क्लियर होगी। अगर ये जो सर्कुलर पाथ में घूम रहा है तो यहां पे दो फोर्स लग रहे हैं। एक तो भाई मेरे स्ट्रिंग पे फोर्स लग रहा है, जो कि मैंने आपको बताया, जल्दी से बताओ वो फोर्स का क्या नाम है, टेंशन, हाँ या ना। एक दूसरा फोर्स भी लग रहा है, उस फोर्स का क्या नाम है, सेंट्रीपीटल फोर्स, हाँ या ना। इतनी बात क्लियर है। अब ये जो बॉल है वैसे तो ये स्ट्रेट जानी चाहिए, हाँ या ना, लेकिन एक फोर्स अंदर की ओर लग रहा है, that is a centripetal force, जिसकी वजह से ये स्ट्रेट जानी चाहिए बॉल, लेकिन फोर्स लग रहा है परपेंडिकुलर, तो ये हर डायरेक्शन में स्ट्रेट जानी चाहिए, लेकिन जब फोर्स अंदर की ओर लग रहा है तो ये मूव कैसी कर रही है, सर्कुलर पाथ में। कैसी कर रही है, सर्कुलर पाथ में। कैसी कर रही है, सर्कुलर पाथ। बात समझ में आ रही है? स्ट्रेट अगर मैं देखूं कि एक पर्टिकुलर छोटे डिस्टेंस के लिए तो आपको दिखेगा भाई ये स्ट्रेट जा रही है, लेकिन फोर्स तो अंदर की ओर लग रहा है, जिसकी वजह से ये मूव कैसी कर रही है, मूव कैसी कर रही है? गोल गोल। अब इसी स्ट्रिंग को अगर मैं काट दूं तो ये कैसे मूव करेगी? In the straight line direction. Answer देखते हैं, will move along a straight line tangential to the circular path. Tangential का मतलब क्या है? ऐसे मूव करेगी और वो भी स्ट्रेट लाइन में मूव करेगी। बात समझ में आ रही है? जल्दी से बताइए किस किस बच्चे ने इसका आंसर सही अनुमान करा या फिर उनको पता ही था भाई मेरा ये आंसर होने वाला है। अपने नाम के साथ जरूर करिएगा, क्योंकि मैं को नाम पढ़ना है, क्योंकि मैं देखता हूं कि कुछ बच्चों का नाम होता है रॉकर्स एक्स वाई जेड, आ, कुछ ऐसी अतरंगी नाम होते हैं, तो बेटे उन नामों का कोई मतलब नहीं, मैं बोलूंगा भी नहीं ऐसे रॉकर्स कि रॉकर्स बच्चे ने अच्छा किया, नहीं, नहीं बोलने का रॉकर्स, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव, फिर इत्मीनान से पढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव, चलो मैं चाह रहा हूं कि क्वेश्चन नंबर फाइव एक बार आप अपने घर से करो, ये क्वेश्चन ऑफ द डे होगा, ठीक है। घर से करो, नहीं आएगा मैं बताऊंगा, ठीक है। मैं भी याद रखूंगा कि अगली वाली क्लास में इस क्वेश्चन का जिक्र जरूर हो, लेकिन आपका दायित्व है कि आप एक बार ये क्वेश्चन जरूर अपने आप से करो। नेक्स्ट, कुछ नहीं है इस क्वेश्चन में, बहुत ईजी है, ठीक है, तो आप अपने आप से कर सकते हो। अब हम लोग बात करते हैं if the relation F is equals to, ये गलत लिखा है, मैं इसको सही कर देता हूं, F is equals to G M one M two, ठीक है, G M M slash R square, ठीक है। द क्वांटिटी जी, अब यहां पे पूछा जा रहा है कि एक कोई रिलेशन दिया गया है, उस रिलेशन को पहले हम लोग लिखते हैं। वो रिलेशन क्या है? Gravitational force F is equals to capital G M M upon D square. इस रिलेशन में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। अब आगे बढ़ते हैं, द क्वांटिटी ऑफ जी, और यहां पे ये जो जी की क्वांटिटी है इसके बारे में कुछ प्रश्न करा जा रहा है। पहला, depend on the value of G at the place of observation. क्या ये small G that means gravity, acceleration due to gravity पे डिपेंड करेगी? Next, is used only when earth is one of the two masses, is greater at the surface of the earth, क्या ये बढ़ जाती है सरफेस ऑफ द अर्थ पे, और is universal constant of nature. तो ऑलरेडी आपको पता है इस जी का पूरा नाम क्या है, यूनिवर्सल, यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट। और ये जो यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है, आप देखो ना कांस्टेंट, तो क्या ये किसी भी चीज पे डिपेंड करेगी? नहीं। So the correct answer is, is universal, uh, constant of nature. Next, अगर मैं पूछूं आपसे बेटे वैल्यू ऑफ जी कितनी होती है, तो आपको याद होनी चाहिए, ये क्वेश्चन में नहीं दिया जाएगा, को बाध्य आप कर ही नहीं सकते हो कि एग्जामिनर से कहो कि मेरे को जी की वैल्यू दो। तो जी कितना होता है? Six point Six point six seven into ten to the power minus eleven newton metre square per kilogram square. चलिए अब हम लोग आगे की बात करते हैं। Next question, law of gravitation gives the gravitational force between, मतलब क्या है, जो लॉ ऑफ gravitation है वो हमको क्या बताता है, F is equals to capital G M one M two upon R square. और इस लॉ की अगर मैं बात करूं तो इस लॉ में किन बॉडीज का यूज करा जा रहा है उसके बारे में ये प्रश्न है। The earth and the point mass only, the earth and the sun only, any two bodies having some mass और टू चार्ज बॉडीज ओनली। तो भाई साहब अगर अर्थ और पॉइंट मास के बारे में पूछा जाए तो मतलब मैं बेकार, ये कैमरा बेकार, ये पंखा बेकार, ठीक है, तो इसका मतलब ये तो ऑप्शन गलत है। Next, the earth and sun only, मतलब इन्होंने उसका डोमेन बाध्य कर दिया। डोमेन मतलब कि भाई तुम इतने में ही खेलोगे, बाहर नहीं निकलोगे, हाँ या ना, तो ये भी नहीं होगा। नेक्स्ट, टू चार्ज बॉडीज, भाई जो मेरे अनचार्ज बॉडीज हैं उनका क्या हम लोग ग्रेविटेशनल फोर्स नहीं देख सकते, तो ये भी गलत है। तो आंसर क्या हुआ, as you know that option number C is correct. बात क्लियर है, की ओर बढ़ते हैं। The value of quantity capital G in the law of gravitation depend. अब यहां पे फिर से वही बात आ गई, जी आपका है, मैंने कहा कैपिटल जी को आप किस नाम से संबोधित करते हो, यूनिवर्सल लॉ ऑफ gravitation. किस नाम से संबोधित करते हो, यूनिवर्सल लॉ ऑफ gravitation. और क्या ये कैपिटल जी कहीं ना कहीं किसी ना किसी चीज पे डिपेंडेंसी शो करेगा? भाई मेरे वो कांस्टेंट है, और जो कांस्टेंट है तो वो किसी पे कैसे डिपेंड रहेगा? तो आंसर क्या होगा, is independent of mass and radius of earth. इतनी बात क्लियर, देख लेते हैं, देख लेते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हाँ करेक्ट है, कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, डी। क्लियर है बात, हाँ या ना? चलिए अब मैं आपको एक, अ, अगले वाले क्वेश्चन पे ले जाने से पहले एक चीज आपको बताना चाह रहा हूं, आप ध्यान से सुनिए। अ, जैसे कि मैं था तो मेरे टाइम पे भी मेरे माता-पिता या फिर जो मेरे, अ, गुरुजन थे, जो टीचर थे, वो भी मेरे से ये कहते थे कि सर, अ, सर नहीं कि <laughs> बेटे, अ, अगर टेंथ में अच्छे मार्क्स लाने हैं, इलेवेंथ में अच्छे मार्क्स लाने हैं, ट्वेल्थ में अच्छे मार्क्स लाने हैं, पढ़ाई नाइन्थ से चालू रखो। लेकिन मैं आपको एक सीक्रेट की बात बता रहा हूं, नाइन्थ का जो पढ़ाई है वो टेंथ में आती है, लेकिन इतना ज्यादा डिपेंडेंसी नहीं है। तो सर मैं अपने सब्जेक्ट की बात कर रहा हूं, तो बाकी लोग ऐसा बोलते क्यों हैं, ऐसा क्यों कहते हैं? ध्यान से बात समझना। वो बात क्या है कि आपकी आदतें टेंथ क्लास के मार्क्स को देखती हैं।
मतलब जैसे कि सपोज करिए एक कोई बच्चा ए है, उस ए बच्चे ने अपनी आदतें कैसी रखी है, वो पढ़ेगा तो भाई साहब बेड पे बैठ के पढ़ेगा, मेज कुर्सी जाए बाहर में, मेज कुर्सी पे उसको नहीं पढ़ना, वो आराम से उठेगा, आराम से सोएगा, कुछ भी खाएगा, कुछ भी पिएगा, बीमार होगा, तो क्या उसका नाइन्थ अच्छा जाएगा? नहीं। क्या उसका टेंथ अच्छा जाएगा? आप कहोगे सर एक महीने बाद देखना। बेटे बहुत देखे, बहुत देखे, शुरुआत में मोटिवेशन चरम सीमा पे होता है, लेकिन मैं आपको बता रहा हूं टेंथ की कंडीशन। टेंथ में क्या होता है कि जब आप स्कूल में पहला कदम रखते हो, एक तो एनर्जी बहुत होती है, टेंथ टेंथ टेंथ, तो एक डेढ़ महीना उसमें बर्बाद करते हो। फिर जब सिलेबस होने लगता है तो प्रेशर होने लगता है, तो फिर तीन चार महीने उसमें बर्बाद करते हो। आखिरी में आ जाते हैं प्री बोर्ड, प्रैक्टिकल, वाइवा, चला जाता है उसमें टाइम। बचा क्या, कहां पढ़ रहे हो? तो अब आप क्या करो, अगर आप बेड पे पढ़ रहे हो तो कोशिश करिए मेज कुर्सी पे बैठ के पढ़े। अगर आप बाहर की चीजें ज्यादा खा रहे हो, कोशिश करो मां के हाथ की चीजें खाओ। अगर आप कुछ अन्य गतिविधि में सम्मिलित हो तो वो उन सारी गतिविधि को छोड़ो। कौन कौन सी? फोन चलाना, आजकल वो और चलाए ना, व्लॉग करना। भाई मेरी स्टेज तक आ जाओ, मेरे जितने बड़े हो जाओ, तब तो व्लॉगिंग वगैरह का आपको जुनून चले तो मैं जान सकता हूं। पहले पढ़ाई पे फोकस करो, और अगर व्लॉगिंग पढ़ाई के थ्रू कर रहे हो, व्लॉगिंग भी आपका हेल्प कर सकता है। कैसे? आप रूटीन देखो, कैमरा उठाओ और रूटीन बांधो कि भाई हेलो फ्रेंड्स, मैं आज ये कर रहा हूं कि मैं आज इतने बजे सो के उठा। तो आपको अपने अंदर एक गिल्ट महसूस होगा जब आप उस कैमरे के सामने कहोगे हेलो फ्रेंड्स मैं आज दस बजे सो के उठा, तो आपको अंदर से थोड़ी शर्मिंदगी महसूस होगी, भाई मैं दस बजे सो के उठा। और वहीं आपको हेलो फ्रेंड्स मैं आज छह बजे सो के उठा, तो आपको अंदर से खुशी मिलेगी। और फिर वो आप डालना भी चालू करो, जिससे आपका एक मेमोरी भी बना रहेगा कि भाई मैं क्या था और क्या हो के आया। ये चीज याद रखना। और अगर आप ऐसा स्टार्ट करो तो मेरे को टैग जरूर करना, ठीक है। और Magnet Brains को भी आगे बढ़ते हैं, चलिए। लेकिन ये याद रखिएगा, टेंथ में अगर मार्क्स अच्छे अटेन करने हैं तो नाइन्थ में आदतें अपने को सुधारनी है, बिकॉज आदतें ही आपका टेंथ डिसाइड करेंगी। पढ़ाई आपका जरूर करेगी, पढ़ाई मैं आपको करवा दूंगा टेंथ की, लेकिन आदतें अगर अच्छी नहीं होंगी तो फिर वो दिक्कत देगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्या है question number nine? Two particle are placed at some distance. If the mass of each of the two particle is doubled, keeping the distance between them unchanged. मतलब क्या है, ध्यान से देखिए, ये न्यूमेरिकल में ही मैंने आपको करवाए हैं, ठीक है, बस इस वजह से कि आप मैं देखना चाह रहा हूं कि भाई जो मैं करवा रहा हूं, इतनी मेहनत कर रहा हूं, कि आप उसको सार्थक कर रहे हो। देखते हैं, ये कोई ऑब्जेक्ट है m1, ये कोई ऑब्जेक्ट है m2, और इसके बीच की डिस्टेंस है r। R चेंज नहीं होनी, लेकिन मासेस क्या हो गए, mass of each two particle is doubled. मतलब क्या, अगर ये m1 है तो अब क्या हो गया 2m1, ये m2 है तो ये क्या हो गया 2m2। इतनी बात समझ में आई। नेक्स्ट, अगर मैं बात करूं F is equals to F is equals to capital G M one M two upon R square. ये क्या है? ये उसका है जब ये मास मेरा चेंज नहीं हुआ था, तब ये क्या था? एम वन एम टू, तब ये उसका फोर्स है, ठीक है। अब मास क्या हो गया? Change, two M one two M two, तो F is equals to capital G two M one multiply by two M two upon R square. बच्चे क्या करते हैं, मैंने बहुत से बच्चों को देखा है, capital G M one M two, वो क्या करते हैं, टू अगर इधर है, टू अगर इधर है, तो वो दिमाग चलाते हैं, वो कहते हैं भैया हम टू कॉमन ले लेंगे, तो capital G M one M two, कहते हैं मजा नहीं लाइफ, मजा ही आ गया बेटे, मजा नहीं दुख हो गया, क्योंकि आपने एक टू को गायब कर दिया। और अगर कभी भी two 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 multiple में है, so simply you need to do multiplication. तो क्या होगा, F is equals to capital G two two जा four, four M one M two upon R square. और अगर मैं देखूं तो ये एफ डैश है, क्योंकि हम लोग नया फोर्स निकाल रहे हैं, तो that F dash is equals to four capital G M one M two upon R square. और बेटे अगर मैं पूछूं कि क्या ये वैल्यू आपकी एफ के बराबर नहीं है, आप कहोगे हाँ है सर, तो एफ डैश किसके बराबर हुआ, जो पहले फोर्स था उसका कितना गुना होना चाहिए, चार गुना, तो आंसर विल बी फोर टाइम्स। हाँ या ना, देखते हैं, देखते हैं, बिल्कुल करेक्ट है। इतनी बात समझ में आ रही होगी और आनी ही चाहिए। आगे की ओर बढ़ते हैं। The atmosphere is held by है भाई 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 सर, तो सर इतना आसान क्वेश्चन क्या कर रहे हो, करना क्या चाह रहे हो? मैंने कहा कुछ नहीं बेटे, बस पूछ रहा हूं। The atmosphere is held by the earth, कैसे है अर्थ में एटमॉस्फेयर? मैं सांस ले रहा हूं, मजा आ रहा है, और ये मजे का आलम मेरे को कौन दे रहा है? धरती माता। धरती माता में क्या है? ग्रेविटी। बहुत से बच्चे कहेंगे नहीं सर बिंड भी तो है, बिंड चले भाई, मेरे बिंड को धरती पे होल्ड करके कौन रखा है? धरती माता, ग्रेविटी, विंड। अगर ग्रेविटी नहीं तो सब छूमंतर। ठीक है, बात समझ में आई? चलो आगे की ओर बढ़ते हैं। अब कुछ दिमागदार होंगे, मैं ऑप्शन को क्लियर कर रहा हूं, कुछ दिमागदार होंगे वो कहेंगे भैया ग्रैब मतलब खींच रहा है, खींच रहा है, अट्रैक्ट कर रहा है, तो यहां पे कोई ना कोई लाइक मैग्नेट होगा बीच में, तो इसको हम लोग क्या कहेंगे? अर्थ मैग्नेटिक फील्ड। मजा भाई याद करो, मैग्नेट सिर्फ क्या अट्रैक्ट करता नहीं, मैग्नेट रिपेल भी करता है, और अर्थ की जो ग्रेविटी है वो सिर्फ और सिर्फ अट्रैक्ट करती है। दैट मींस ऑप्शन कौन सा करेक्ट है? ये वाला। याद रखना, अगर कंफ्यूज आए और अगर आंसर नहीं दे पाए तब बताएंगे हम, ठीक है, बताइए हम, बताइए हम, हाँ चलो बताएंगे हम, ठीक है, चलो आगे बात करते हैं। The force of attraction between two unit point masses separate by a unit distance is called universal gravitational constant. भैया नहीं समझ में आया, ध्यान से देखो, मैं समझाता हूं मैं किस लिए बैठा, मैं समझाने के लिए बैठा। The force of gravitation, force of gravitation का मतलब F is equals to capital G M one M two upon R square. इन्होंने कहा कि यदि हम एम वन और एम टू को यूनिट मास कंसीडर कर लें, मतलब वन वन कंसीडर कर लें, तो capital G multiply by one multiply by one, R को भी क्या कंसीडर करें वन, क्योंकि यूनिट डिस्टेंस एफ, तो एफ किसके बराबर होगा, जी के बराबर होगा। That's why universal gravitational constant. क्या ये सही है? हाँ सही है। बात समझ में आई? हाँ भैया आई, मजा आ रहा, मजा मजा आ रहा तो मैं मजा दिला रहा। चलो आगे बढ़ते हैं। The weight of an object at the center of the earth, uh, center of the, uh, मैं भूल गया क्या बोल रहा था। हाँ, the weight of an object at the center of the earth of radius r is, याद रखिए अगर आप अर्थ के सेंटर पे जा रहे हैं तो वेट आपका कितना कंसीडर करा जाएगा, जीरो। कितना कंसीडर करा जाएगा, जीरो। देखिए बात समझ में आ रही है, चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। Next, an object 10 newton in air when immersed fully. अब ये समझने वाली बात है, अगर ये जिसने बता दिया मैं मान जाऊंगा, ठीक है। जैसे कि ये बर्तन है, इस बर्तन में पे है, पे मतलब वो पे वाला पे नहीं, पेपल नहीं, पे मतलब पेयजल, हिंदी में पेयजल को पे कहते हैं, ठीक है। When immersed fully weight only 8 newton. अब इसमें क्या कहा जा रहा है, an object weight is 10 newton, और 10 न्यूटन के भार को जब हमने इसके अंदर इमर्स करा तो हमने देखा when immersed fully in water it weights only 8 newton. इसका वेट कितना बचा, 8 newton. The weight of the liquid displaced by the object will be. अब यहां पे पूछा जा रहा है कि यदि 8 न्यूटन ही में, आ, पूरे भार अब देखा जा रहा है, पहले तो इसका कितना था 10 न्यूटन वेट, अब कितना देखा जा रहा है 8 न्यूटन, तो जो पानी डिस्प्लेस हुआ उसका भार कितना होगा। तो मैंने बताया था पानी अगर ऑब्जेक्ट आप डाल रहे हो और ऑब्जेक्ट डालने के बाद कुछ पानी बाहर की ओर निकल रहा है तो वो पानी का भार किसके बराबर होगा, ऑब्जेक्ट के भार के बराबर। तो यहां पे पहले अब ऑब्जेक्ट का कितना है 8, निकला कितना 2, तो आंसर कितना हुआ 2 न्यूटन। देखते हैं करेक्ट है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, अ गर्ल, अब ये कॉमन सेंस वाला क्वेश्चन है, बता दोगे मान जाऊंगा। A girl stand on the box having 60 centimetre length, 40 centimetre breadth, 20 centimetre width in 3 ways, ठीक है। In which of the following cases pressure exerted by the box will be, सब में मैक्सिमम पूछा है तो मैक्सिमम किसमें होगा। मैंने आपको बताया था प्रेशर दो तरीके से है, एक प्रेशर मैंने क्या करा ऐसे लगाया और एक प्रेशर मैंने ऐसे लगाया। किसमें प्रेशर ज्यादा महसूस होगा, जिसमें सरफेस एरिया ज्यादा है और जिसमें सरफेस एरिया कम है। तो आप कहोगे भैया जिसमें सरफेस एरिया कम है, तो अब आप देखो कि भाई मेरे इसकी लेंथ कितनी है 60 सेंटीमीटर, मतलब ज्यादा सरफेस एरिया।
इसकी लेंथ, इसका ब्रेथ कितना है 40 और इसका कितना है 20। तो बेसिकली 40 और 20 वाला ज्यादा प्रेशर लगाएगा एज कंपैरिजन टू 60। और 40 और 20 में कौन ज्यादा प्रेशर लगाएगा? 20, बिकॉज उसका भी एरिया क्या है, कम है। जितना कम, जितना कम एरिया, अगर मैं सपोज करूं जैसे नीचे मैट है, ठीक है, और मैं अभी पैर पे ऐसे खड़ा हूं तो कम प्रेशर लग रहा है, लेकिन अगर मैं बेली डांसर की जगह उसका जो अंगूठे पे खड़े होते हैं, ठीक है, वैसे खड़ा होने लगा तो मैं प्रेशर ज्यादा लगाने लगा, बिकॉज मेरा सरफेस एरिया क्या हो गया, कम हो गया। बात समझ में आ रही है? आगे की ओर बढ़ते हैं। करेक्ट है, maximum when breadth and width from the. अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 15। क्वेश्चन नंबर 15 बहुत अच्छा प्रश्न है, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट वाला है। अगर आपका कॉन्सेप्ट ठीक है, अगर आपने थ्योरी अच्छे से पढ़ी है। मैं ये वाला भी प्रश्न आपको होमवर्क में दे रहा हूं, ये अपना होगा क्वेश्चन ऑफ द डे, ठीक है, जो कि मैं नेक्स्ट वाली क्लास में इन दोनों क्वेश्चन को, एक वाला क्वेश्चन और एक ये वाला क्वेश्चन, इन दोनों क्वेश्चन को आपको दूं, आपको समझाऊंगा कि कैसे अपन करेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। हम्म, भले ही मैंने आंसर दिखा दिया है, लेकिन इट डजेंट मीन कि मैं पूछूंगा नहीं कि आपने कैसे करा है। अपनी ईमानदारी आपके साथ रखिएगा बेटे। मैं ये चाह रहा हूं कि आप अपने आप से एक बार प्रॉपर एक्सप्लेनेशन के थ्रू बताएं कि कैसे क्वेश्चन हो सकता है। Is that clear? Again आप देख रहे हैं on my left hand side and on your right hand side, यहां पे आपको कई सारे कोर्सेज देखने को मिलेंगे, that is completely free of cost. और क्या-क्या चीजें हैं, ई बुक और ई नोट्स, ये आप जाके वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर प्ले स्टोर पे ऐप को इंस्टॉल करना पड़ेगा। बहुत सारी चीजों के नोटिफिकेशन कैसे देखने को मिले, तो वो नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलेंगे जब आप इन चैनल्स को फॉलो करेंगे। और इन चैनल का लिंक आपको कहां से मिलेगा, in the description box. So I hope आपको आज की क्लास अच्छी लगी हो, मैंने अपनी तरफ से आपकी पढ़ाई में कुछ वैल्यू ऐड करी हो। So this is it from my side, bye bye, take care.